जय श्री कृष्ण फ्रेंड्स तो आज हम चैप्टर नंबर फोर डिस्कस कर रहे हैं द मुगल एम्पायर। तो इस मुगल एम्पायर में हमें पता चलता है कि who were the Mughals Mughals का कैसे आए? तो Mughals were the descendants of the two great lineages. From the mother side they were the descendants of Genghis Khan who was the ruler of Mongol tribes in China and Central Asia. And from father side they were the successors of Timur, the ruler of Iran, Iraq and modern day Turkey. तो मुगल्स थे ना, वो अपने आप को चंगेज़ खान की मेमोरी से एसोसिएट करना अच्छा नहीं समझते थे, क्योंकि Genghis Khan was associated with the massacre of innumerable people. और जो तैमूर इंसेस्ट्री थी ना, उनकी जो फादर साइड वाली इंसेस्ट्री थी, उसे वो अपना, उसे वो एसोसिएट करना चाहते थे, क्योंकि वो बहुत प्राउड फील करते थे, because Timur was a great ancestor and he had captured Delhi in 1398. इसके बाद हमें पता चलता है कि मुगल की मिलिट्री कैंपेन्स कैसी थी। Babur was the first Mughal emperor from 1526 to 1530, because उसने सिर्फ चार साल ही रूल किया है। इसके बाद उसने हुमायूं को अपना थ्रोन सौंप दिया था, उसने अपने बेटों को अपना थ्रोन सौंप दिया था। आ, जो बाबर था ना, Babur fought the first battle of Panipat with Ibrahim Lodi in 1526। सुल्तान थे ना वो दिल्ली की, Ibrahim Lodi was the sultan of Delhi, उसने उसको हरा दिया था, बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। And this was the first time that cannons were used as an important addition in sixteen century warfare. तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में ही कैनन्स यूज हुई थी। इसके बाद हमें लेटर चैप्टर में पता चलेगा कि मुगल्स के होम्स के होम्स के साथ कैसे, कैसे रिलेशन थे, सिख्स के साथ कैसे रिलेशन थे और मेवाड़ और मारवाड़ के साथ कैसे रिलेशन थे। इसके बाद हम पढ़ेंगे कि जैसे बाबर ने रूल किया सिर्फ चार साल, इसके बाद आए हुमायूं। हुमायूं ने 1530 से लेके 1540 तक रूल किया, 10 साल। इसके बाद उन्हें से शेरशाह सूरी होते हैं ना, जो सूरी डायनेस्टी के, वो उन्हें हरा देते हैं at Chausa and at Kannauj in 1539 at Chausa and at 1540 at Kannauj. इसीलिए this forced him to flee to Iran. Iran में वो सफ़ाविद शाह के पास जाके शरण ले लेते हैं। इसके बाद उन्होंने 1555 में दोबारा अटैक किया और फिर एक साल बाद ही उनकी डेथ हो जाती है। वो अपनी लाइब्रेरी की स्टेयर से नीचे उतरे होते हैं, तब उनकी डेथ हो जाती है। हुमायूं के बाद हमारे रूलर आते हैं, वो है अकबर। अकबर के बाद आते हैं जहांगीर, जहांगीर के बाद आते हैं शाहजहां और शाहजहां के बाद आते हैं Aurangzeb. Aurangzeb was famous for destruction, Shahjahan was famous for architecture, उन्होंने ताजमहल बिल्ड करवाया था। Jahangir was famous for art and Akbar was famous for.